हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Uttarakhand GK very easy tricks में। तो आप में से कई सारे दोस्तों ने Uttarakhand_Police Constable के एग्जाम फॉर्म भरे हुए हैं। बहुत सारे दोस्तों का फिजिकल भी हो गया है और उनके फिजिकल के बाद में वो लोग रिटन एग्जामिनेशन की भी तैयारी कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों पुलिस कांस्टेबल में मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो पहली बार uksssc की तैयारी कर रहे हैं या फिर पहली बार वह उत्तराखंड का कोई एग्जामिनेशन फॉर्म भरकर उसमें पेपर देने बैठने वाले हैं। तो इसीलिए कई सारे दोस्तों के मुझे मैसेज भी प्राप्त हो रहे थे, फ़ोन कॉल्स आ रहे थे कि सर हमारा फिजिकल निकल गया है, हम रिटर्न की एग्जामिनेशन की तैयारी कैसे करें, हम क्या-क्या चीज़ें पढ़ें, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ें, कितने नंबर का क्या-क्या आएगा, सभी चीज़ों के बारे में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं। मतलब फाइनली ये जो वीडियो आज का रहने वाला है इसमें मैं आपको बताऊँगा कि पुलिस कांस्टेबल एग्जामिनेशन की तैयारी कैसे करें। अगर आपका फिजिकल क्वालिफाई हो गया है तो रिटन एग्जामिनेशन के लिए आपको कौन-कौन सी पुस्तकें पढ़नी चाहिए और कौन-कौन से सोर्सेज आप लोगों के लिए बेटर रहेंगे जिसमें आप कम समय में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। क्योंकि आपको पता है दोस्तों कि सितंबर माह में आप लोगों का इसका रिटन एग्जामिनेशन होना है और फिजिकल एग्जामिनेशन आपके इसके चल रहे हैं। 100 नंबर का फिजिकल है, 100 नंबर का रिटर्न है, कुल मिला के 200 नंबर से आपकी फाइनल मेरिट बननी है। तो जिन लोगों का फिजिकल अच्छा गया है, 90 प्लस का फिजिकल है, उन्हें रिटर्न में थोड़ा कम मेहनत करेंगे तब भी चल जाएगा। लेकिन जिन लोगों का कम फिजिकल बना हुआ है उनको रिटर्न एग्जामिनेशन में थोड़ा ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो सभी चीज़ों के बारे में हम बात करेंगे कि क्या-क्या आपका Syllubus है और कैसे-कैसे आपको तैयारी करनी है, कितने घंटे आपको पढ़ना है और किस सब्जेक्ट पर आपको कितना फोकस करना है। तो आज का ये वीडियो हमारा रहेगा Uttarakhand_Police Constable की तैयारी कैसे करें। या फिर दोस्तों अगर आपने उत्तराखंड के कोई भी अदर्स फॉर्म भरे हुए हैं, जैसे कि जुलाई में आपका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम पेपर है, उनके लिए भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट है। पटवारी लेखपाल हो गया, बंदी रक्षक हो गया, ऐसा ही हो गया, क्योंकि हर एग्जाम में आपका यही Syllubus है जिसके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूं। और बिल्कुल सेलेक्टेड Books दोस्तों मैं आपको बताऊंगा जो कि एक नए स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़रूरी होती है। और जब भी आप शुरुआत कर रहे हैं, क्योंकि शुरुआत में दोस्तों हमें पता नहीं रहता कि हमें कौन सा कंटेंट पढ़ना है, कौन सा कंटेंट नहीं पढ़ना है, किस चीज़ पर ज़्यादा फोकस करना है, किस चीज़ पर फोकस नहीं करना है, तो उसी के रिगार्डिंगली मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया हुआ है। तो पुलिस भर्ती के लिए वीडियो मुख्यतः है। और जिनका फॉरेस्ट गार्ड का जुलाई में पेपर है वो लोग भी अगर पहली बार एग्जामिनेशन में बैठ रहे हैं या किसी के पास में ये पता नहीं है कि किसको कि कैसे uksssc की तैयारी करें, कौन-कौन सी किताबें आपके पास में सफिशिएंटली होनी चाहिए, उन लोगों के लिए वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को लाइक जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, अपने दोस्तों के साथ में भी चैनल को जरूर शेयर करें, क्योंकि आपको पता ही है दोस्तों कि हमारे, अ, चैनल से पढ़ के पहले कई सारे स्टूडेंट ने सक्सेस पाई हुई है। कनिष्ठ सहायक में जो अभी, अ, हमारा एक्सट्रीमली जो रिजल्ट आया हुआ है उसमें 250 प्लस अभ्यर्थी ऐसे थे जिन्होंने, जिनके मुझे डायरेक्टली मैसेज प्राप्त हुए। वीडियो, वीडियो में 150 प्लस थे। इससे पहले फॉरेस्ट गार्ड में 125 प्लस अभ्यर्थी थे जो कि जॉब्स में लगे हुए हैं। इसके अलावा अलग-अलग, अ, अ, जो टाइम पे रिजल्ट आए हुए हैं लगभग लगभग सभी में हमारे जो स्टूडेंट्स से पढ़ाए हुए या हमारे यूट्यूब फैमिली से जो जुड़े हुए थे या हमारे ऑनलाइन कोर्सेज से जो जुड़े हुए थे वो लोग निकले हुए थे। तो आप कंटेंट पे बिल्कुल भरोसा कर सकते हैं दोस्तों। अगर आप अच्छी तरीके से मेहनत कर रहे हैं तो आपको बिल्कुल सफलता मिलेगी। आपको बिल्कुल बेस्ट से बेस्ट कंटेंट देने की कोशिश यहाँ पर की जाती है ताकि आपके एग्जामिनेशन में आपकी मदद हो सके। तो देखिए दोस्तों, फिजिकल आपका चल रहा है, उसको छोड़िए, हम बात करते हैं रिटन एग्जामिनेशन की। तो 100 नंबर का आपका रिटन एग्जामिनेशन होना है दोस्तों, जिसमें 20 नंबर की हिंदी आनी है, 40 नंबर की आनी है उत्तराखंड, उत्तराखंड से संबंधित विविध जानकारियाँ 40 नंबर की आनी है, और बाकी 40 नंबर का आपका आना है दोस्तों इतिहास, भूगोल, राजनीतिक शास्त्र, अर्थशास्त्र, करंट अफेयर्स, कंप्यूटर और आपका रीजनिंग वाला सेक्शन, ठीक है। इस 40 को भी आप दो भागों में डिवाइड कर सकते हैं। 30 नंबर का आएगा इतिहास, भूगोल, राजनीतिक विज्ञान यानी कि political science, economics, current affair और कंप्यूटर। बाकी 10 नंबर का इसमें आपका आता है क्या दोस्तों, रीजनिंग। तो इस हिसाब से आपको तैयारी करनी है दोस्तों। 40 नंबर की उत्तराखंड है, तो अगर आप उत्तराखंड की तैयारी कर रहे हैं तो उत्तराखंड और हिंदी ये दो सेक्शन ऐसे हैं जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की आवश्यकता है और बहुत अच्छी तरीके से दोस्तों आपको ये उत्तराखंड और हिंदी पढ़नी पड़ेगी, क्योंकि उत्तराखंड और हिंदी काफ़ी अच्छे लेवल की uksssc में पूछी जाती है, ठीक है। बाकी 40 नंबर का जो ये आपका सेक्शन है रीजनिंग का और जीके जीएस का, इसके लिए भी मैं आपको बुक्स बताऊंगा जो कि सफिशिएंटली होगी आपका पुलिस कांस्टेबल के लिए या फॉरेस्ट गार्ड के लिए या ट्वेल्थ बेसिस पे पटवारी लेखपाल के जो एग्जाम पेपर हैं उनके लिए भी ये बिल्कुल हमारी सफिशिएंट बुक्स रहेंगे, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा फोकस आपको करना है उत्तराखंड में, ठीक है दोस्तों। मैं अभी से कहता हूँ उत्तराखंड में अगर आप पहली बार तैयारी पे आ रहे हैं तो सबसे ज़्यादा फोकस आपको उत्तराखंड में करना है। उसके बाद में आपको हिंदी भी ध्यान से पढ़नी है और बहुत अच्छी तरीके से पढ़नी है, क्योंकि साठ ही नंबर का सेक्शन आपका ये दोनों सेक्शन कवर अप करते हैं। बाकी दस नंबर की रीजनिंग आती है जो कि बिल्कुल बेसिक लेवल की होती है, तो अगर आप इन सत्तर नंबर को आसानी से कर लेते हैं तो इतिहास, भूगोल, राजनीति विज्ञान, अर्थशास्त्र, करंट अफेयर और कंप्यूटर में अगर आप नॉर्मली बेसिक बेसिक भी पढ़ के चले जाते हैं ना तो आप सिलेक्शन के बहुत करीब पहुंच जाते हैं, क्योंकि इसका Syllubus बहुत बड़ा है इनका और मात्र तीस नंबर के सेक्शन हमारे पूछे जाते हैं। तो ऐसे आपको तैयारी करनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कि किसके लिए आपको क्या-क्या बुक्स पढ़नी है, ठीक है। तो ये तो आपका Syllubus था और Syllubus का डिटेल्स अगर आपको निकालना है तो आप अपने ऑफिशियल वेबसाइट से निकाल सकते हैं, ठीक है। और दो घंटे की आपकी परीक्षा होने वाली है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं दोस्तों उत्तराखंड की। तो उत्तराखंड आपका चालीस नंबर की आती है। उत्तराखंड के लिए मैं खाली आपको दो बुक सजेस्ट करूंगा, बस दो बुक्स। एक है उत्तराखंड परीक्षावाणी, उत्तराखंड परीक्षावाणी जो कि आपकी स्क्रीन पर है, और दूसरा है दोस्तों उत्तराखंड का समग्र राजनीतिक इतिहास बाई अजय रावत। ये दो किताबें आपको पढ़नी है दोस्तों। आप चालीस में से तीस नंबर इन दो किताबों को पढ़ के आसानी से ला सकते हैं। इसके साथ में दोस्तों मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ, आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल पे एक प्लेलिस्ट बनी हुई है उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस करके, उत्तराखंड पोस्टमार्टम क्लासेस की एक प्लेलिस्ट बनी हुई है। और अभी मैं एक सीरीज चला रहा हूँ उत्तराखंड परीक्षावाणी की, उत्तराखंड परीक्षावाणी जो सीरीज चला रहा हूँ, और कुछ मेरे चैनल पे उत्तराखंड की मैराथन क्लासेस पड़ी हुई हैं, ठीक है। और एक प्लेलिस्ट पड़ी हुई है उत्तराखंड का इतिहास वाली, जिसमें मैंने डिटेल से आपको वन लाइनर भी बताए हुए हैं अजय रावत से, और आपको डिटेल्स में भी पढ़ाया हुआ है। तो ये उत्तराखंड की वीडियोज़ आपको मेरे यूट्यूब चैनल से देखनी है। इसके अलावा आपको उत्तराखंड में कुछ भी नहीं पढ़ना है, इसके अलावा आपको उत्तराखंड में कुछ भी नहीं पढ़ना है। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो सफिशियंट है, एग्जाम निकालने के लिए ये चीज़ें सफिशियंट आपकी रहने वाली हैं, ठीक है। इसी के साथ दोस्तों आपकी पहली तो ये किताब होगी परीक्षावाणी वाली, दूसरी किताब है उत्तराखंड का समग्र राजनीतिक इतिहास डॉक्टर अजय सिंह रावत जी की। ये दो किताबें आपको एग्जाम में पढ़ के जानी है। और दोस्तों अगर आप उत्तराखंड को और डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं तो आप हमारा उत्तराखंड का ऑनलाइन कोर्स भी परचेज कर सकते हैं। डिटेल्स में आपको यहाँ पर ढाई सौ प्लस वीडियोज हैं दोस्तों, ढाई सौ या तीन सौ प्लस वीडियोज हैं उत्तराखंड की, जिसमें आपको डिटेल से उत्तराखंड कराया गया है। तो इस कोर्सेज को खरीदना वैसे कंपलसरी नहीं है, आप इतने से भी कर सकते हैं, लेकिन अगर आप डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, नोट्स बनाना चाहते हैं, गाइडेंस लेना चाहते हैं, तो प्ले स्टोर से हमारी application Uttarakhand GK very easy trick को डाउनलोड करके ये कोर्स आप वहाँ से परचेज कर सकते हैं। उत्तराखंड का ऑनलाइन कोर्स एक तो है कंप्लीट कोर्स दोस्तों, जो कि डिटेल्स में है, डिस्क्रिप्शन में है, जिसमें आपको नोट्स खुद बनाने पड़ेंगे। और दूसरा दोस्तों हमारा एक कोर्स है एमसीक्यू का, उत्तराखंड का स्पेशली हर लेसन बाय लेसन एमसीक्यू का कोर्स भी है। तो अगर आप किताबों से पढ़ के एमसीक्यू अटेम्प्ट करना चाहते हैं या टेस्ट सीरीज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो ये एमसीक्यू वाला या उत्तराखंड टेस्ट सीरीज वाला बैच भी ले सकते हैं। तो वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, कोई भी आपको ज़रूरत नहीं है, ठीक है। बाकी दूसरी बात करते हैं दोस्तों हिंदी की। तो हिंदी बीस नंबर की पूछी जानी है। तो हिंदी के लिए दोस्तों आपको एक तो सामान्य हिंदी की लूसेंट वाली बुक लेनी है और दूसरा आपको हिंदी के लिए बुक लेनी है दोस्तों हरदेव बहारी की। हरदेव बहारी की एक बुक आती है, ठीक है, हिंदी की, ठीक है, हिंदी सामान्य अध्ययन करके, और या सामान्य हिंदी करके एक आती है, या फिर दूसरी दोस्तों एक बुक आती है पनेरू की, पनेरू की भी एक बुक आती है, आर के पनेरू शायद इसके राइटर है। इन दोनों किताबों में से आपको एक किताब लेनी है और सामान्य हिंदी की लूसेंट वाली किताब आपको लेनी है। बाकी देखिए, अगर आप किसी भी एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो सबसे पहले आप उसका Syllubus निकालिए, उसका प्रिंट आउट अपने पास में रखिए और उसी प्रिंट आउट के तहत आप तैयारी कीजिए, क्या क्या टॉपिक्स दिए गए हैं और मेरे को ये टॉपिक्स कहाँ कहाँ से तैयार करने हैं, ठीक है। तो सामान्य हिंदी आप लूसेंट से कर लीजिए। और हिंदी के लिए मेरी एक प्लेलिस्ट बनी हुई है दोस्तों, हिंदी पोस्टमार्टम क्लासेस करके, आप वहाँ से वो पोस्टमार्टम क्लासेस से हिंदी पढ़ लीजिए, जिसमें मैंने आपको प्रीवियसली एग्जाम्स के क्वेश्चन पेपर भी कराए हुए हैं और डिटेल्स में जो पत्र लेखन हो गया, जनसंचार हो गया, व्यक्तित्व हो गया, जो ये टॉपिक्स एडिशनली आपके Syllubus में दिए गए हैं वो सारे टॉपिक्स भी मैंने कराए हुए हैं। तो आपको हिंदी के लिए एक सामान्य हिंदी की लूसेंट लेनी है और दूसरी किताब आप हरदेव भारी जी की ले सकते हैं या फिर आप पनेरू जी की किताब भी ले सकते हैं। ये दो किताब आपके हिंदी के लिए सफिशियंट है। तो साठ ही नंबर का सेक्शन दोस्तों आपका हो गया। अगला है दोस्तों बात है सामान्य ज्ञान की, यानी कि जीके की, जिसमें आपका हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और करंट अफेयर्स आता है, ठीक है। तो करंट अफेयर्स के लिए तो मैं दोस्तों ये कहूँगा उत्तराखंड का करंट अफेयर्स हम लोग मंथली अपने चैनल पे अपलोड करते हैं, आप वहाँ से देख सकते हैं। बाकी अगर आपको इंडिया का करंट अफेयर्स देखना है तो यूट्यूब पे कई सारे चैनल्स हैं जो कि डेली करंट अफेयर्स बनाते हैं, वहाँ से आप डेली के डेली करंट अफेयर्स की एक वीडियो देखिए, पंद्रह से बीस मिनट की जो वीडियोज रहती है वहाँ से आप लोग वो कवर अप कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जीके में हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स का जो सेक्शन है उसके लिए आपको दो किताबें लेनी है। एक है सामान्य ज्ञान लूसेंट की, ये वाली किताब आपको लेनी है, और दूसरी दोस्तों इसी की एक ऑब्जेक्टिव वाली बुक है ये वाली। ये दो किताबें अगर आप ले लेते हैं तो तीस में से आप 22 प्लस नंबर यहाँ भी गेन कर सकते हैं आसानी से इन दो किताबों से ही, ठीक है। इसके अलावा आप घटना चक्र को प्रीफर कर सकते हैं, अगर आपके पास में और टाइम नहीं है तो आप एनसीईआरटी को भी पढ़ सकते हैं, लेकिन ये दो बुक एटलीस्ट आपके पास में होनी चाहिए। और जो ये बुक मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये बुक आप लोगों के पास में होनी ही होनी चाहिए, मिनिमम ये Books हैं जिनसे आपको तैयारी करनी है, जिनसे आप सिलेक्शन ले सकते हैं, ठीक है। बाकी जीएस की भी मैं बहुत जल्दी सीरीज शुरू करूँगा, पहले भी मैंने बनाए हुए हैं, आप वहाँ से उनको भी देख सकते हैं। बाकी दोस्तों एक है आपका रीजनिंग का, ठीक है। रीजनिंग के लिए आपको कौन सी बुक पढ़नी है वो भी मैं आपको बता देता हूँ।
तो रीजनिंग के लिए दोस्तों आपको ये अरिहंत की एक बुक आती है, नॉर्मल बिल्कुल बेसिक सी बुक है, बिल्कुल बेसिक सी बुक है, सामान्य बुद्धि एवं तर्क संगति परीक्षण, वर्बल एवं नॉन वर्बल रीजनिंग। अगर आप ये बुक्स पढ़ लेते हैं अच्छी तरीके से, और बाकी यूट्यूब पे भी रीजनिंग के कई सारे चैनल्स हैं, आप वहाँ से थोड़ी बहुत रीजनिंग पढ़ लीजिएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप देख लें, वहाँ से आप लोग तैयारी कर सकते हैं। तो ये दोस्तों मिनिमम बुक्स हैं जो कि मैंने आपको बताई, आपकी तैयारी के लिए आवश्यक हैं। तो आप इन बुक्स को परचेज कर लीजिए और बिल्कुल अपना Syllubus डाउनलोड कीजिए uksssc के ऑफिशियल वेबसाइट से, उसका प्रिंट आउट निकालिए, अपने सामने चिपकाइए और इस सब्जेक्ट या इसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी करते रहिए। सबसे ज़्यादा मेहनत आपको उत्तराखंड में करनी है और उसके बाद में हिंदी में करनी है, ठीक है। इन दो सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा मेहनत आपको करनी है। और डेली अपना रूटीन बनाइए दोस्तों कि आपको आठ से दस घंटे पढ़ना है, क्योंकि सितंबर माह में आपका एग्जाम पेपर है दोस्तों, तो आपको आठ से दस घंटे पढ़ना है, ठीक है। और अगर आप उत्तराखंड और हिंदी को दोस्तों डिटेल्स में पढ़ना चाहते हैं, ठीक है, अगर आप सोचते हैं कि अगर आपको कोई बुक लेने की जरूरत ना पड़े तो आप हमारा उत्तराखंड और हिंदी का ऑनलाइन कोर्स भी परचेज कर सकते हैं, जो कि आपको हमारी application Uttarakhand GK very easy trick पर मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आप इनका मॉक टेस्ट लेना चाहते हैं तो मॉक टेस्ट की सीरीज भी हमारी प्लेलिस्ट जो एप्लीकेशन है उस पर पड़ी हुई है, वहाँ से आप फ्रीली मॉक टेस्ट भी अटैम्प्ट कर सकते हैं। और पेड वाली जो मॉक टेस्ट है, जैसे कि उत्तराखंड का सब्जेक्टिव करके हमारा पूरा मॉक टेस्ट की सीरीज है, ठीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप थ्योरी पढ़ रहे हैं तो अगर आप ऑब्जेक्टिव प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो वहाँ से कर सकते हैं, या फिर आपको डिटेल्स में भी थ्योरी पढ़नी है, आप उत्तराखंड के लिए आगे के एग्जाम्स के लिए तैयारी करना चाहते हैं, किसी कोई पटवारी, लेखपाल या भविष्य में जो आपके फॉर्म आने वाले हैं कनिष्ठ सहायक के जुलाई में, तो उसके लिए भी आप उत्तराखंड और हिंदी का हमारा एक कोर्स परचेज कर सकते हैं। बाकी देखिए दोस्तों, आठ से दस घंटे आप डेली पढ़िए, आठ से दस घंटे का आप शेड्यूल बनाइए, क्योंकि आपके पास में आप कम समय बचा हुआ है। खासकर वो अभ्यर्थी जिन्होंने पहली बार uksssc के फॉर्म भरे हुए हैं, पहली बार तैयारी में आ रहे हैं दोस्तों, तो उनके लिए ये बिल्कुल ज़रूरी है कि उनको आठ से दस घंटे पढ़ना है। और आठ से दस घंटे में आप अपना टाइम क्लासीफाइड करिए कि आपको तीन से चार घंटे उत्तराखंड पढ़नी है, ठीक है, एक से दो घंटे या दो से तीन घंटे डेली आपको हिंदी पढ़नी है, ठीक है, या डेढ़ से दो घंटा आपको हिंदी पढ़नी है, ऐसे ही एक घंटा डेली आपको रीजनिंग पढ़नी है, ठीक है, ऐसे ही दो से तीन घंटे आपको जीके जीएस वाला सेक्शन पढ़ना है, हिस्ट्री पॉलिटी ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स वाला। इस टाइप से आप अपना शेड्यूल बनाइए। डेली डेली दोस्तों आप तैयारी कीजिए, डेली डेली आप पढ़िए। बाकी यूट्यूब पे आपको बहुत सारा अच्छा कंटेंट मिल जाता है, आप वहाँ से भी पढ़ सकते हैं। फ्रीली आपको कई सारी चीज़ें अवेलेबल यूट्यूब के माध्यम से हो जाती हैं, वो आप कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे कि यूट्यूब पर जो आप कंटेंट देख रहे हैं वो सफिशियंट हो, ठीक है, क्योंकि यूट्यूब पर बहुत सारा कंटेंट है तो और बहुत सारे अभ्यर्थी यही सेलेक्ट करने में ये कन्फ्यूजन में रह जाते हैं कि वो कहाँ से पढ़ें, क्योंकि इतने सारे चैनल्स हैं, कोई कुछ पढ़ाता है, कोई कुछ पढ़ाता है, कोई किसी स्ट्रेटजी के अकॉर्डिंग पढ़ाता है, कोई कैसे ही पढ़ाता है। तो आपको अगर आपको भरोसा करना है ना तो आप एक या दो चैनल्स को देखिए, जैसे जीएस के लिए दो चैनल पकड़ लीजिए, उत्तराखंड के लिए दो तीन चैनल पकड़ लीजिए, हिंदी के लिए दो तीन चैनल पकड़ लीजिए, जो भी आपको अच्छे लग रहे हैं, आपको लग रहा है कि ये जो चैनल्स हैं इनको इनसे पढ़ के मैं सक्सेस पा सकता हूँ, इनके कंटेंट में दम है, एग्जाम में ये कंटेंट आ सकता है, आप उसी के अकॉर्डिंग पढ़िए। अगर आपको मेरे चैनल को देख के नहीं लगता है कि यार यहाँ से कुछ आएगा तो आप यहाँ से मत पढ़िए, कोई ऐसा जरूरी नहीं है, आपको पसंद आना चाहिए, आप जहाँ से ही पढ़ रहे हैं वो चीज़ें आपको पसंद आनी चाहिए, उसी के हिसाब से दोस्तों आप लोग पढ़ते रहिए। बाकी ऑल द बेस्ट आप लोगों को, मैंने आपको बता ही दिया किस हिसाब से आपको पढ़ना है, किन किन किताबों से आपको पढ़ना है। आप लोग फिलहाल पढ़ते रहिए। एग्जामिनेशन के लिए ऑल द बेस्ट, जिन लोगों का फिजिकल नहीं हुआ है उनको भी ऑल द बेस्ट, और जिनका फॉरेस्ट गार्ड का एग्जामिनेशन पेपर है दोस्तों उनके लिए भी ऑल द बेस्ट, क्योंकि जुलाई में आप लोगों का एग्जाम पेपर होना है। धन्यवाद।